नमस्ते फ्रेंड्स, Gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अपने यहाँ ये लगे हुए ग्रास दिखाऊंगी जो कि ग्राउंड में लगे हुए हैं। हालांकि ये बहुत बड़ा एरिया नहीं है, बहुत छोटा सा ही है। तो आप अपने यहाँ ये ग्रास कैसे लगवा सकते हैं, तो आज इसी के बारे में एक छोटी सी जानकारी आपको दूंगी। ये मैंने लगवाया हुआ है अभी हाल ही में, करीबन 10-15 दिन हुए, अभी बहुत ज़्यादा इसमें ग्रोथ नहीं है। फ्रेंड्स, कौन नहीं चाहता कि इन हरी हरी घासों में और सुबह सुबह में चला जाए, तो ये बहुत ही अच्छा होता है। एक तो सेहत के लिए भी अच्छा होता है ये। और आप ये देख पाएंगे कि जब हरी हरी घास में पैर रखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। और ऐसा कहा जाता है कि सेहत के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है, घास में चलना ये बहुत अच्छा माना जाता है सेहत के लिए भी। ये साइंटिफिक रूप से भी ये है। तो आपके यहाँ एक चटाई बिछाने भर की भी जगह हो तो आप ये अपने यहाँ लगा सकते हैं ग्रास। मेरे यहाँ का भी जो ये एरिया है फ्रेंड, जिसमें ये ग्रास मैंने लगा रखी है, ये तीन बाई पाँच का एरिया है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। और आप देख सकते हैं इसके किनारे किनारे ये दूरांता की हेज लगी हुई है, जो आप अक्सर वीडियो में देखते रहते हैं। और फ्रेंड्स, धूप बहुत तेज़ है, इसलिए मैंने छाता लगा रखा है, तो उसकी थोड़ी परछाई भी आपको आती रहेगी। और ये देखिए, ये दुरांता की हेज लगी हुई है। और इसी की दूसरी तरफ आप हमेशा ये जो बोगनबेल है ये देखते रहते हैं। ये देखिए, ये बोगनबेल देखते रहते हैं। और इसके किनारे ही ये हेज लगी हुई है और उसी में छोटी सी जगह, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो उसमें मैंने लगा रखी है। और इसे लगाने के लिए फ्रेंड बहुत आसानी से आजकल नर्सरीज में मिल जाते हैं। ये दो बाई तीन के छोटी-छोटी चटाई टाइप का मिलता है और नीचे पॉलीथीन लगी रहती है। ये रेडीमेड उगाया जाता है और आप अपनी छोटी सी जगह में कहीं भी आप ले जा करके इसको बहुत छोटी-छोटी सी जगह में भी उगा सकते हैं। इवन टेरेस पे भी इसको लोग लगाते हैं, छोटी सी जगह टेरेस पे भी लोग बना लेते हैं, तो वहाँ भी ये लगाने के लिए बहुत अच्छा रहता है। ये जो ग्रास लगी हुई है फ्रेंड, ये नॉर्मल वाली ग्रास नहीं है, ये थोड़ी सी उससे अलग है। इसे अफ्रीकन ग्रा, ग्रास कहते हैं। और इसमें एक गोल्डन ग्रास भी आती है। ये पूरी ग्रीन है, आप देखिए नज़दीक से, ये पूरी ग्रीन ग्रास है, लेकिन इसमें एक गोल्डन भी आती है। तो वो तो मैं नहीं लगवा पाई हूँ क्योंकि मुझे इसको धूप में परमानेंट ये रहता है, तो वो वाला थोड़ा दिक्कत कर सकता है। छाए वाली जगह पे आप लगा सकते हैं। लेकिन ये जो पूरा ग्रीन कलर का है, चूँकि आप देखिए मेरे यहाँ जो ये दुरांता की हेज लगी हुई है, ये भी, ये देखिए ये गोल्डन वाली लगी हुई है, तो उसके साथ ये डार्क ग्रीन कलर बहुत मैच करता है, इसलिए भी मैंने डार्क और लाइट का कॉम्बिनेशन रखते हुए इसको लगाया हुआ है। वो गोल्डन हेज भी हो जाती है और गोल्डन ग्रास भी हो जाती, तो वो शायद उतना अच्छा नहीं लगता। लेकिन ये है कि ये आप देखिए गोल्डन ग्रास के साथ ये दुरांता की हेज कितनी अच्छी लग रही है।
ये फ्रेंड आपको नर्सरी में बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाएगी और इसे लगाने में ज़्यादा झंझट नहीं है। पहले तो मिट्टी को पूरी तरह से लेवल किया जाता है ताकि कहीं ऊंचा और कहीं नीचा ना हो, सब एक साथ किया जाता है पूरी मिट्टी को गुड़ाई करके। और उसके बाद से इसमें थोड़ी खाद डाली जाती है। वो खाद गोबर की होती है, वर्मी कंपोस्ट भी होती है और नीम खली का भी एक पूरा एक दो पैकेट जैसा आपका एरिया रहे उस हिसाब से मिलाया जाता है। और इन तीनों को मिला करके और आप पूरी अच्छे से एक बराबर सा आ, किसी लकड़ी की सहायता से या बराबर करा लीजिए। और उसके बाद ये चट्टियाँ आती हैं छोटी छोटी ढाई बाई तीन की, ये ग्रास वाली, तो ये चट्टियाँ बिछा दी जाती हैं और इसके ऊपर से इसमें खूब पानी भर दिया जाता है। इसमें पानी जितना अधिक दिया जाएगा इसकी ग्रोथ उतनी अच्छी होती है। फ्रेंड ये एक एक चट्टियाँ लगभग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में आपको मिलेंगी। आपके यहाँ का जैसा एरिया है उसी हिसाब से आप इसको लगवा सकते हैं। और एक एक चट्टी ढाई बाई तीन की या दो बाई तीन की भी आती हैं, जैसा एरिया रहता है उस हिसाब से आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। आप चाहें तो अपने यहाँ इस तरह की ग्रास बहुत अच्छे से लगवा सकते हैं। इवन टेरेस पे भी आपके पास छोटी सी जगह हो तो आप उसमें भी लगवा सकते हैं और ऐसे किनारे किनारे गमलों में हेज भी लगा देंगे तो ये बहुत अच्छी लगती है। और फ्रेंड इसके साथ साथ आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए ये मेरे पोर्चुलाका हैं और इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाली है, वो भी आप चाहें तो देख सकते हैं। इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रखी है। इसकी पूरी केयर टिप्स मेरे चैनल पे है। अगर हो पाएगा तो मैं लिंक भी लगा दूँगी, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी और आई बटन में भी लगा दूँगी, तो आप उसे देखिएगा ये कितने अच्छे से फ्लावरिंग में है। अभी चूँकि मेरे यहाँ बहुत बारिश नहीं हो रही है फ्रेंड, एक बार केवल बारिश हुई है और उसके बाद से बारिश नहीं हुई है। इतनी भयंकर धूप है हम लोगों के यहाँ, तो इसलिए जितनी ज़्यादा धूप रहती है उतनी ही अच्छी तरह से ये पोर्चुलाका खेलते हैं। तो आप इन्हें देख सकते हैं कि इन्हें मैंने कैसे लगाया है, क्या खाद दी है और कैसे इनकी केयर करी है। तो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।